नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? महाकाली कृपा से सब अच्छे ही होंगे। पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि अगले वीडियो में आपको एक और कहानी सुनाऊंगा। ये जो कहानी है ये हमारे इंडिविजुअल के पब्लिक और हमारा इंडिविजुअल इंटरेस्ट, यानी एक तो हमारा प्राइवेट इंटरेस्ट होता है, एक हमारा पब्लिक इंटरेस्ट होता है। हमारा खुद का इंटरेस्ट क्या है और हमारा पब्लिक इंटरेस्ट क्या है। पब्लिक इंटरेस्ट का मतलब क्या होता है, लोग क्या सोचेंगे हम वो चाहते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल, मैं कैसे कपड़े पहनूं कि लोग क्या कहें, मैं कैसी गाड़ी में जाऊं कि लोग क्या कहें, मैं कैसी बात करूं कि लोग क्या सोचेंगे उसके बारे में। ये हमारा खुद का पब्लिक इंटरेस्ट होता है। और हमारा जो इंडिविजुअल इंटरेस्ट होता है वो, फॉर एग्जांपल मैं अपने इंटरेस्ट की बात करूं तो मुझे कुछ ऐसे लोगों के बारे में पढ़ना अच्छा लगता है जिन्होंने अपनी लाइफ में वो करके दिखाया है जब सोसाइटी सब बोल रहे थे वैसा नहीं हो पाएगा। यानी दुनिया में ऐसे लोग जिन्होंने बहुत ख़तरनाक तरीके से स्ट्रगल किया है, बहुत शानदार स्ट्रगल किया है, उन लोगों के बारे में मुझे पढ़ना अच्छा लगता है। ये मेरा प्राइवेट इंटरेस्ट है। तो आप समझ गए होंगे क्या होता है पब्लिक इंटरेस्ट और क्या होता है प्राइवेट इंटरेस्ट। तो ये जो lockdown का समय चल रहा है, I hope आप सबको भी अपना जो इंडिविजुअल इंटरेस्ट होता है, आपका जो खुद का इंटरेस्ट है, उस इंटरेस्ट के बारे में सोचिए और उस पर थोड़ा बहुत काम कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल किसी को पियानो सीखना हो, किसी को गिटार सीखना हो, किसी को म्यूज़िक सीखना हो, उसके बारे में पढ़ सकते हैं। किसी को हिस्ट्री के बारे में जानना हो, सबके अपने अपने पॉइंट ऑफ व्यू होते हैं, सबके अपने अपने इंटरेस्ट होते हैं। तो आपका जो पर्टिकुलर इंटरेस्ट है आप उस इंटरेस्ट पे काम कर सकते हैं। तो ये जो मैं वीडियोस बनाता हूँ, इन वीडियोस में वो जो इंटरेस्ट हैं उन्हीं के बारे में जब मैं पढ़ता रहता हूँ तो वहाँ से छोटी छोटी कहानियाँ निकलती हैं, वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। तो आज की जो कहानी है, ये कहानी है एक military commander की। ये जो military commander है, दुनिया में बहुत सारे ऐसे लोग हुए हैं जिन्होंने मेरी मतलब जो मेरे पर्सनल इंटरेस्ट का एक पार्ट है। जैसे फॉर एग्जांपल उनको देखकर मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं, उनके बारे में सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आपने स्पार्टा के बारे में सुना होगा, जब 300 स्पार्टा दस हज़ार पर्सियन से लड़ने चले जाते हैं। सोच कर देखो, मतलब जो उस व्यक्ति का स्टेट ऑफ माइंड क्या रहा होगा। 21 सारागढ़ी किला, 21 सिख सैनिक हजारों अफगानियों से लड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं। सोचो स्टेट ऑफ माइंड क्या रहा होगा। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो अलग अलग जगह है, तो उनके बारे में धीरे धीरे कभी अपन डिस्कस करेंगे। आज की जो हमारी स्टोरी है वो है hannibalbarca की। hannibalbarca दो बड़े देश हैं, एक आपने नाम सुना होगा रोम और दूसरा कार्थेग। कार्थेग जो है, जिसका वर्तमान में जिसको हम ट्यूनीशिया के नाम से जानते हैं, कार्थेग जो है उत्तरी अफ्रीका का एक छोटा सा देश है।
ये देश जो है धीरे धीरे आगे बढ़ रहा था। ये मेडिटेरियन सी के पास यानी भूमध्य, पश्चिमी भूमध्य सागर के पास स्थित था। तो इसके जोग्राफिकल एरिया अच्छा था तो उसको बिजनेस अच्छा मिल रहा था और इसकी आर्मी भी बढ़िया से अच्छे तरीके से डेवलप हो रही थी। तो रोम में तो रोम ने जब इसको देखा तो रोम को ऐसा लगा कि मेरे को इस पर कब्जा कर लेना चाहिए। तो रोम और कार्थिक की जो लड़ाइयाँ हैं वो तीन बड़ी लड़ाइयाँ हैं जिनको हम प्यूनिक वॉर्स के नाम से जानते हैं हिस्ट्री में। पहली प्यूनिक वॉर होती है 264 में, दूसरी होती है 218 में और तीसरी होती है 149 बिफोर क्राइस्ट, ईसा पूर्व में। तो ये जो तीनों बड़े प्यूनिक वॉर्स हैं, पहली प्यूनिक वॉर्स में जब रोम ने कार्थेज पर हमला किया और उसने कार्थेज को हराकर उसने एक सिसली नाम की जगह थी कार्थेज से, वो उसने छीन ली। जिस पहले युद्ध में जो कार्थेज का military commander था जिनका नाम था हैमिलकर बारका, तो जो मैंने फेसबुक पे और इंस्टा पे जो पोस्ट डाली थी वो बारका फैमिली की थी। फिर आप चाहे उसको हैमिलकर बारका मान लो, चाहे उसको hannibalbarca मान लो। तो hannibalbarca, सॉरी, हैमिलकर बारका जो थे उन्होंने पहला प्यूनिक वॉर लड़ा था। उस प्यूनिक वॉर में वो हार गए और उसी वॉर के ड्यूरिंग उनकी डेथ हो गई। जब एक बार hannibalbarca स्पेन जा रहे थे, सॉरी हैमिलकर बारका, हैमिलकर बारका स्पेन जा रहे थे, तो उनका जो लड़का था जिसका नाम था hannibalbarca, ये इंसान hannibalbarca, इसके बारे में हम आगे बात करेंगे। उनका जो लड़का था hannibalbarca, उसने उनके साथ जाने की जिद की। तो जब उनके साथ जाने की जिद की तो वो उसे ले गए। तो उसने पूछा कि फादर हम क्यों इतनी नफ़रत करते हैं रोम से, हम क्यों लड़ते हैं रोम से, हमें क्या लड़ने की ज़रूरत है, हमारे इतने सारे सैनिक मरते हैं, ये क्यों मर रहे हैं। तो उसके फादर ने वहाँ पर एक उबलते हुए पानी में हैनिबल का हाथ डाला और उससे कसम खिलवाई कि तुम कसम खाओ, तुम जब तक जिंदा रहोगे तुम कभी भी रोम से मित्रता नहीं करोगे। तो उसके बाद उस लड़के ने, hannibalbarca ने वो कसम खाई और कसम उसने मरते दम तक निभाई। अब उसी लड़के के बारे में थोड़ी सी बात करेंगे। hannibalbarca जो था, जब बहुत छोटा था तो जब वो अपने घर पे उसे कुछ खाने को दिया जाता था तो वो छिपा के रख लेता था और वो जब सुबह जाता था जो उसके गरीब दोस्त होते थे उनमें बांट दिया करता था। hannibalbarca ने मिलिट्री पर बहुत सारी बुक्स लिखी हैं, मिलिट्री टैक्टिक्स पर बहुत सारी किताबें लिखी हैं। hannibalbarca ने मेरी ज़िंदगी या मेरी सोच को बहुत ज़्यादा प्रभावित इसलिए किया है कि आप एक छोटा सा किस्सा समझिए। जब हैनिबल जो है उसके फादर एक्सपायर हो जाते हैं, हैनिबल का जन्म दो सौ सैंतालीस ईसा पूर्व में हुआ था। उस समय से लेके जब दूसरा प्यूनिक वॉर हुआ, जब उसके फादर एक्सपायर हो गए, उसके फादर एक्सपायर होने के बाद उसके फादर के जो दामाद थे उसको military commander बनाया गया, लेकिन उसकी भी डेथ हो गई। उसके बाद जो है हैनिबल को military commander बना दिया गया।
हैनिबल की जो सोच थी, वो जो आउट ऑफ द वर्ल्ड होता है ना, वैसी सोच थी। तो जब दूसरे प्यूनिक वॉर की तैयारियाँ हो रही थी, जब रोम और कार्थेज का दूसरा युद्ध होना था, तो कार्थेगियन जो कमांडर होते थे, जो पुराने कमांडर्स थे या जो पुराने वहाँ के लोग थे, उन सभी ने कहा कि हम ऐसा करते हैं कि रोम और कार्थेज के बीच की जो जगह है वो है भूमध्य सागर, यानी मेडिटेरेनियन सी। तो उस भूमध्य सागर को हम पार करके रोम पर हमला कर देंगे और हम धीरे धीरे जहाज़ भी बहुत सारे बना लेंगे। और जो hannibalbarca था उसने स्पेन की जो राजकुमारी थी उसे शादी कर ली थी, तो स्पेन से भी काफ़ी हेल्प इन्हें मिल रही थी। लेकिन उसने ये सोचा कि लास्ट जो वॉर हुई थी उस वॉर में भी यही हुआ था, तो जब कार्थेज हार गया था तो हैनिबल ने डिसाइड किया कि वो जो है रोम पर हमला करने के लिए अल्पेनियन जो अल्प्स जो पर्वत हैं, एल्प्स पर्वत को पार करके जाएगा और रोम पर हमला करेगा। जब उसने ये बात <clears throat> अपने सेना या अपनी मिलिट्री के सामने रखी तो सभी ने उसको मना कर दिया। उसके जो बड़े बुजुर्ग थे, जो पुराने युद्ध लड़े हुए थे, उन्होंने भी मना कर दिया, उसके फैमिली ने भी मना कर दिया, सभी ने मना किया, सबने उसको मना किया कि ऐसा मत करो, एल्प्स पर्वत पार करना बहुत आसान नहीं है, हो सकता है एल्प्स पर्वत पार करते करते ही आपकी डेथ हो जाए। लेकिन उसने डिसाइड कर लिया था कि नहीं, अगर मैं रोम पर हमला करूँगा तो मैं एल्प्स को पार करके ही करूँगा। अब आप ये समझिए, जब सारी दुनिया उसको मना कर रही थी, पूरी मिलिट्री उसकी मना कर रही थी, जब उसने उसके दुश्मन भी ये नहीं सोच रहे होंगे कि यहाँ से वो हमला करेगा, लेकिन उसने, उसका जो दृढ़ निश्चय था, उसने सोच रखा था कि नहीं, अगर मैं रोम पर हमला करूँगा या मैं इटली पर हमला करूँगा तो मैं वहीं से हमला करूँगा। धीरे धीरे उसने स्पेन से थोड़ी हेल्प ली, बीस तीस हज़ार सैनिक उसने जुड़ाए, पाँच हज़ार घुड़सवार जोड़े और लगभग चालीस अफ्रीकन हाथी उसने वहाँ से जोड़े और सबको इकट्ठा करके उसने रोम पर हमला करने के लिए कूच की। तो जब वो रोम पर हमला करने गया तो उन चालीस हज़ार में से ऐसा माना जाता है कि लगभग दस हज़ार सैनिक, दस पंद्रह बीस या पंद्रह हज़ार सैनिक बीच में मारे गए, बहुत सारे घुड़सवार मारे गए, बहुत सारे हाथी मारे गए। और जब वो एक बार एल्प्स की पे चढ़ाई कर रहा था तो उसी समय एक इंसान ने, सॉरी, एक बहुत बड़ा पर्वत सामने आया और वो पर्वत को देखकर उसके लोगों ने कहा कि हैनिबल, हम इसको पार कैसे करेंगे, हमारे पास तो हाथी हैं, ठीक है इंसान पार कर जाएँगे, घोड़े को भी हम जैसे तैसे पार करा लेंगे, हाथी कैसे पार करेंगे। तो उस व्यक्ति ने उसके पास जितनी भी शराब थी उस पूरी शराब को उस पहाड़ के ऊपर डाल के उस पहाड़ में आग लगा दी।
और फिर जब वो पहाड़ पिघल गया तो उसको पार किया। और उसने जब उसको पार किया और पार करने के बाद जब वो फाइनली रोम तक पहुँच गया, और जब वो रोम तक पहुँचा तो कहते हैं कि उसके पास लगभग पंद्रह बीस हज़ार सैनिक ही बचे थे, कुछ दो तीन हज़ार घुड़सवार बचे थे और लगभग तीस चालीस हाथी बचे थे। अब ये पंद्रह हज़ार सैनिक जब रोम के एक लाख सैनिकों से लड़े और कुछ आसपास छोटे कबीले थे, उन्होंने भी हैनिबल का साथ दे दिया था। तो जब ये बीस, पंद्रह, बीस हज़ार लोग एक लाख सैनिकों से लड़े तो युद्ध का जो परिणाम था वो ये था कि रोमन सत्तर हज़ार मारे गए थे और जो कार्थेगनियन थे वो केवल चार हज़ार मारे गए थे। तो जब उसने उसके वो सत्तर हज़ार, रोम के सत्तर हज़ार लोगों को मार दिया तो दूसरे प्यूनिक वॉर में हैनिबल ने हिस्ट्री बना दी और उसने रोम को हरा दिया, जो कोई सोच भी नहीं सकता था। रोम उस समय बहुत बड़ा गणराज्य था। रोम को हराना बहुत कठिन था, इम्पॉसिबल के बराबर था, कुछ लोगों के लिए इम्पॉसिबल था, लेकिन हैनिबल के लिए इम्पॉसिबल नहीं था, क्योंकि उसने रास्ता अलग चुना था। तो ऐसा ही हमारी ज़िंदगी में कभी-कभी होता है, हमारी जो खुद की सोच होती है, कभी-कभी हम लोगों की सोच, लोगों के पॉइंट ऑफ व्यू जानकर अपनी सोच को बदल देते हैं। तो मेरा मानना ऐसा है कि अगर आपका खुद का दृढ़ निश्चय पक्का हो और अगर आपको लगे कि नहीं आप मुझे ऐसा ही करना है, तो कभी भी आपका जो पब्लिक इंटरेस्ट है, आपका खुद का जो पब्लिक इंटरेस्ट है, उसको भूल कर अपने इंडिविजुअल इंटरेस्ट की सुनना चाहिए। तो ये थी आज की कहानी। अगली एक और कहानी के साथ फिर मिलेंगे। नमस्कार दोस्तों।